IndiaTV का chunav manch देख रहे हैं आप और इस वक्त मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद है उन्हें किसी परिचय की मोहताज तो जरूरत तो नहीं। नितेश साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जय श्री राम।
कैसा चल रहा है चुनाव?
एकदम अच्छी तरह। हम लोग वापस भारी बहुमत से महायुति की हमारी सरकार वापस 23 नवंबर को चुन के आ रही है।
बहुत सारे प्रतिद्वंद्वी हैं सामने, सामने उद्धव ठाकरे भी हैं, शरद पवार भी हैं, AIMIM पार्टी से असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी से भी कैंडिडेट हैं।
तो ठीक है, वो आप हर किसी को अपना अपना नसीब आजमाने का अधिकार है, मगर महाराष्ट्र की जनता ने पिछले सवा दो साल में, अढ़ाई साल में हमारे महायुति का सरकार का काम देखा है, सराहा है और मुझे विश्वास है कि आने वाले ये 23 नवंबर को चाहे कितने भी लोग सामने रहे, हमारी ही महायुति की सरकार बहुत बड़े मेजॉरिटी से वापस एक बार चुन के आ रही है।
कितनी सीटें जीतने का आप दावा कर रहे हैं?
अभी दावा ये सब आंकड़ों के खेल में मुझे पढ़ना अच्छा नहीं लगता। मुझे ऐसा लगता है कि जनता ने हमें मेजॉरिटी और हमको काफ़ी हमारे कामों को, हमारे निर्णयों पर प्रेम दिखाया है, विश्वास दिखाया है। तो मुझे विश्वास है कि बड़ी बहुमत से मुझे हम लोग को किसी और को फ़ोन भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और हम हमारे महायुति के सभी तीन ही पार्टियों के, हमारे मित्र पक्ष के सभी की ताकत पे हम वापस एक बार महाराष्ट्र के महाराष्ट्र के सत्ता केंद्र में पहुंच जाएंगे।
सबसे बड़ी, सबसे ज्यादा सीटों पर bjp चुनाव लड़ रही है और सीएम कैंडिडेट देखा जाए तो अभी तक दबी आवाज में bjp एकनाथ शिंदे को ही प्रोजेक्ट कर रही है। ऐसे में अगर आपकी सरकार बनती है, महायुति सरकार बनाती है, तो मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ही रहेंगे?
वो विषय मेरा नहीं है और मैं उसके ऊपर ज़्यादा बात भी नहीं करूंगा।
mahavikas aghadi भी सामने है, मैदान में है और शरद पवार है उनके सामने और दावा भर रहे हैं कि इस बार हम अच्छा खासा रिजल्ट निकाल के ले जाएंगे। लोकसभा चुनाव में भी हमने देखा कि जो विपक्षी पार्टियां हैं उनको अच्छा खासा वोट मिला।
नहीं, मगर हर किसी को मतलब राजनीति में, लोकशाही में, डेमोक्रेसी में हर किसी को, हर किसी को भी अगर आप पूछेंगे कि आपकी पार्टी जीत रही है तो वो वही बताएगा। आज पवार साहब कर रहा हूँ, मेरे समाज के लिए बात कर रहा हूँ और मैं आगे भी ऐसे करते रहूँगा। इसलिए किसी को किधर भी मिर्ची लगती होगी वो उसका सवाल है। वो अपने अपने, उन्होंने अपने जो जिहादी लोग जो AIMIM को और ये सारी पार्टियों के अंदर है, जो पाकिस्तान के झंडा लहराते हैं, जो सर तन से जुदा जैसे नारे घोषणाएं देते, वो उनको पाकिस्तान वापस भेज दे, बांग्लादेश वापस भेज दे, हमारे देश में पैलेस्टाइन के झंडे कोई झंडे फड़कने नहीं चाहिए, पाकिस्तान के झंडे फड़कने नहीं चाहिए, अल्लाह अकबर और सर तन से जुदा इस तरीके के नारे लगने नहीं चाहिए। ये क्या उनके अब्बा का पाकिस्तान नहीं है? इसलिए हमारे देश में, हमारे हिंदू राष्ट्र में हमें हिंदुओं का हित देखना और हिंदुओं के हित के बारे में बात करना वो हमारा कर्तव्य है। इसकी वजह से हम ऐसी इसी तरह के वक्तव्य और बात करते रहेंगे।
कौन है जो भारत के अंदर पाकिस्तान, पैलेस्टाइन इन सबके झंडे लहराता है? कौन है जो इस तरह के भारत को तोड़ने की बात करता है? और कौन है जो हिंदुत्व की जो छवि है, जो हिंदुत्व की विचारधारा है, हिंदुत्व की लाइन है, उसको तोड़ने की बात करता है?
कौन के हिसाब से ये बहुत बड़ा समूह है जिसको हमारे देश को इस्लाम राष्ट्र बनाना है। जब भी पीएफआई के कई लोग पूना में अरेस्ट हुए थे, एनआईए ने उनको अरेस्ट किया था, तभी उनका जो चार्जशीट तैयार हुई थी तो वो चार्जशीट में उन्होंने स्पष्ट कह दिया था कि हमको दो हज़ार टू थाउजेंड फोर्टी सेवन को हमको इस हिंदू राष्ट्र को इस्लामिक राष्ट्र बनाना है। गजवाए हिंद ये नारा उन्होंने यहाँ दिया है। जिस तरीके से उन्होंने आज यूरोप हो, अमेरिका हो या यूके हो, ग्रेट ब्रिटेन हो, यहाँ सब तरीके से वो वहाँ वहाँ वो वो देशों में इस्लामीकरण की बहुत बड़ी मुहिम शुरू की है। उसी तरह गजवाए हिंद जो हमारे भारत में उन्होंने शुरू की है, जहाँ लव जिहाद, लैंड जिहाद, वक्फ बोर्ड या अलग अलग तरीकों से हमारे देश को इस्लाम राष्ट्र बनाने की जो कोशिश कर रहे हैं, उन सब वही सभी इस तरीके के नारे देते हैं, सर तन से जुदा के नारे देते हैं, क्योंकि उनको हमारे देश में डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर का लिखा हुआ संविधान उनको मान्य नहीं है, उनको मानना नहीं है, उनको यहाँ पे शरिया का, कानून लेके आना है। और शरिया कानून के अन, अन, जो जो चीजें लिखी हुई है वो हमारे देश में यहाँ लाने की कोशिश करते हैं और उनके सभी के खिलाफ हम लोग सब लोग बात कर आज भी करेंगे और कल भी उनकी कड़ा विरोध करेंगे उनको।
पीएफआई को तो गृह मंत्रालय ने बैन कर दिया था, उसके बाद हाँ पीएफआई जैसे को हाँ।
पीएफआई जैसे लोग, एक एक नहीं बोल रहा हूं मैं, उन जैसे मानसिकताओं के जो जिहादी मुसलमान रोहिंग्या और बांग्लादेशी जो हमारे देश में आके बैठे हैं, घुसपैठियां जिसको हम बोलते हैं, वो इस तरीके की हरकतें करते तो उनमें डर बैठना चाहिए, उनमें खौफ बैठना चाहिए कि ये कोई पाकिस्तान, बांग्लादेश इस तरीके की इस्लाम देश नहीं है। हमारे हिंदू राष्ट्र में अगर हम इस तरह, आप इस तरह की बातों का बात करेंगे तो हम आपको यहाँ रहने देंगे नहीं।
राणे साहब, ये कैसे इन सब चीजों पे लगाम लगेगी? क्योंकि भारत के जो मूलतः जो भारत को पसंद करते हैं, जो भारतीय समाज है, जो संस्कृति है, उनको जो पसंद करते हैं, और जो अखंड भारत की भी मांग कई जगह से की जाती है, संसद में भी हमने देखा तमाम तरह के तरह तरह नारे लगाए गए कि जय हिंदू राष्ट्र इस तरह के, तो ऐसे तो समाज दोनों तरफ बढ़ जाएगा।
हमारा देश हिंदू राष्ट्र ही है, यहाँ नब्बे परसेंट लोग हिंदू रहते हैं।
जो पाकिस्तान में ज़्यादा जो पाकिस्तान जो इस्लाम मानने वाले लोग हैं उसको इस, हम इस्लामिक देश कहते हैं। हमारा देश हिंदू राष्ट्र है, इसलिए इस हिंदू राष्ट्र में सर्वधर्म समभाव, भाईचारा, गंगा जमुना तहजीब, ये सब चीज मानने की कोई जरूरत नहीं है। यहाँ हिंदुओं का पहला हित देखा जाएगा, हिंदुओं को पहला सराहना जाएगा, उसके बाद सभी बाकी सब धर्मों धर्म जो यहाँ रहते हैं उन्होंने जिस तरीके से हमारे हिंदू भाई जो पाकिस्तान में अल्पसंख्या है वहाँ के वो सारे देश के नियम कायदे फॉलो करते हैं, उसी तरह के यहाँ के जो अल्पसंख्या है, जिहादी जिसको हम कहते हैं, जो हमारे देश में रह के विरोध करते, उन्होंने हमारे देश के क्या अगर नियम फॉलो नहीं किए तो उनका उनको हम लोग यहाँ ज्यादा रहने देंगे नहीं। इसलिए हमारे हिंदू राष्ट्र में हमारा नियम काफी क्लियर है। हमारे हिंदू राष्ट्र में हिंदुओं का हित पहला देख लेना देखना चाहिए, उसके बाद ही सभी धर्मियों को, को संभालना चाहिए।
कहाँ भेजेंगे उन लोगों को?
जहां उनको जाना है, अभी कचरे को कहाँ डालते हैं वो आपको मालूम है, डंपिंग यार्ड में डालना पड़ेगा। अगर डंपिंग यार्ड अगर पाकिस्तान जैसा देश हो तो वहां भेज देना चाहिए।
कौन पहुंचाएगा? nitesh rane.
जिम्मेदारी मिलेंगे तो क्यों नहीं करेंगे? हम हम हिंदू बन के हम हमको सभी को हम आपके अपनी जिम्मेदारी पूरे करना चाहिए।
अगला सवाल ये रहेगा कि महाराष्ट्र की जो राजनीति है, महाराष्ट्र की राजनीति में छत्रपति शिवाजी महाराज की जो धरती कही जाती है और संभाजी महाराज की धरती कही जाती है, ऐसे में आपको क्या लगता है कि महाराष्ट्र, जैसे कि आप सनातन की बात प्रमुखता से उठाते हैं, तो क्या महाराष्ट्र में सनातनी अनसेफ है इस समय पर?
ये अनसेफ नहीं है, हम सभी है। हम जैसे मैंने कहा है कि हमारा देश एक हिंदू राष्ट्र है, इसके वजह से सनातन धर्म की सुरक्षा करना ये हम सबका परम कर्तव्य है। और इस सुरक्षा करने के लिए हम कितने भी कितनी भी ताकत जितनी लगानी पड़ी उतनी सारी ताकत हम लगाने को तैयार है। इसलिए हमारे देश जो सनातन धर्म को फॉलो करता है वो कोई भी उसको हमारे इधर खतरे में ला नहीं सकता। इसलिए जो गिने चुने जो ताकतें हैं, शक्तियां हैं, उनको खत्म करने का सही वक्त आ गया, वो खत्म कर देंगे।
आखिरी सवाल बस मेरा ये रहेगा कि आप, आप पर ओवैसी की पार्टी के नेता वारिस पठान और इम्तियाज जलील आरोप लगाते हैं, आपकी हाइट पर भी उन्होंने मजाक उड़ाया है।
तो उनके ओवैसी ने सात फुट रह के कौन सा बड़ा कमाल कर दिया। तो इसलिए जिनको जिसके ऊपर बात करना है उनको बात कर सकते हैं, मैं कुछ बोले, मगर उन्होंने अपनी जो जिहादी जो मानसिकता है, जो हमारे देश में पाकिस्तान के जो एजेंडा वो चलाते हैं, सर तन से जुदा और पैलेस्टाइन के जो झंडे उड़ाते हैं, वो उन्होंने सारी अपनी AIMIM पार्टी को साथ में लेके पाकिस्तान निकल जाना चाहिए, हमको तकलीफ नहीं।
नितेश जी, IndiaTV के chunav manch में जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। जय महाराष्ट्र।